Assalamu alaikum viewers, I hope all of you will be fine. Uh, so let's start our second lecture which is about present continuous tense. जैसे कि हम पहले अपना कल का लेक्चर कर चुके हैं लेक्चर नंबर वन जिसमें हमने प्रेजेंट डेफिनेट टेंस किया था। तो आज हम कर रहे हैं प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस ठीक है? सबसे पहले जी इसकी सिंबल क्या होती है हमें कैसे पता चलेगा जब हम उर्दू सेंटेंसेस पढ़ेंगे कि ये प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है तो उसकी अलामत क्या होगी कि जो उर्दू सेंटेंस होगा उसके एंड पर क्या होगा? रहा है, रही है, रहे हैं वगैरह, ठीक है? उसके बाद जैसे कि आपको पता है कि हर टेंस में क्या आते हैं जी? हेल्पिंग वर्ब्स। तो प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस के हेल्पिंग वर्ब्स क्या हैं? इसमें तीन हेल्पिंग वर्ब्स हैं और वो कौन से हैं? इज़, एम, आर, ठीक है? उसके बाद जैसे कि हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में डिस्कस कर चुके हैं कि जितने भी प्रोनाउंस होंगे उनको हम हर टेंस में उस टेंस के हेल्पिंग वर्ब्स के अकॉर्डिंग क्लासिफिकेशन उनकी कर लेंगे, ठीक है? तो इसमें चूँकि हमारे पास तीन हैं हेल्पिंग वर्ब्स तो इसके जो हैं हमारे प्रोनाउंस उनकी भी तीन क्लासेस बन जाएंगी और वो कौन सी होंगी? इज़ क्लास, एम क्लास और आर क्लास। इस क्लास में कौन से प्रोनाउंस आएंगे? He, she, it. Am class में ओनली वन और वो कौन सा आएगा? आई। आर क्लास में हमारे जाएंगे तीन, वो कौन से होंगे? वी, दे, यू, ठीक है? जो प्लूरल नेम्स होंगे उनके साथ आर और जो सिंगुलर नेम होगा किसी भी पर्सन, प्लेस और थिंग का उसके साथ इज़ लगेगा, ठीक है? अब फार्मूलाज की तरफ जाने से पहले एक बार हम इसको करते हैं समराइज़। और वो क्या है, इसकी निशानी क्या होती है, इसकी अलामत क्या होती है, what is the symbol of present continuous tense, कि उर्दू फ़िक्रे के एंड पर क्या आता है? रहा है, रही है, रहे हैं वगैरह, ठीक है? इसमें हेल्पिंग वर्ब्स क्या आते हैं जी? इज़, एम, आर, ठीक है? तीन हेल्पिंग वर्ब्स हैं लेकिन हमारे पास टोटल जो प्रोनाउंस हैं जो कि एज ए सब्जेक्ट यूज़ होते हैं ग्रामर में वो सेवन हैं, तो उन सेवन को हम क्लासीफाई करेंगे इन तीन हेल्पिंग वर्ब्स के अकॉर्डिंग, ठीक है? तो क्लासेस बना लेते हैं, इनकी क्लासिफिकेशन कर लेते हैं। तो इस क्लास में कौन कौन सा जो है हमारा प्रोनाउन वो आ जाएगा? He, she, it. Am class में आ जाएंगे आई और आर क्लास में आ जाएंगे वी, दे, यू, ठीक है? प्लूरल नेम्स के साथ आर जबकि सिंगुलर नेम्स के साथ इज़ आएगा और एम है जो वो एक्सेप्शनल केस है, वो जस्ट आई के साथ आएगा, ठीक है? अब आते हैं हम जबकि इस तरफ कि जब हमने ना सेंटेंसेस बनाने होते हैं जो सिंपल सेंटेंस होते हैं, ठीक है, जिनके एंड पे रहा है, रही है, रहे हैं वगैरह आता है, तो वो कैसे हम इंग्लिश में कन्वर्ट करेंगे? तो ऐसे करेंगे कि जब इज़ वाले जो होंगे हमारे पास प्रोनाउंस, ठीक है, तो उनके लिए क्या फार्मूला होगा? वो जब सब्जेक्ट के तौर पर यूज़ होंगे, यानी कि ही, she, it जब सब्जेक्ट में आएंगे, plus is plus V one, V one का मतलब है वर्ब की first form, plus I N G plus object, ठीक है? आपने याद रखना है यहाँ पर एस सब्जेक्ट के लिए और ओ ऑब्जेक्ट के लिए, वी वन किसके लिए है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के लिए।
जैसे कि है वो किताब पढ़ रही है, she is reading book, ठीक है। अब she has done, she has read book, she has written book, ये सोचने के बजाय आपने जस्ट फार्मूला अच्छी तरह मेमोराइज़ करना है कि subject plus is plus V one यानी कि वर्ब की first form plus I N G plus object, ठीक है। तो इसमें जब आप वर्ड्स पुट करेंगे तो वो डेफिनेटली आपका सेंटेंस बन जाएगा और इजीली आप उसकी ट्रांसलेशन कर सकेंगे। उसके बाद जी हमारा आता है simple formula for are class, ठीक है। आर क्लास के लिए क्या होता है, सबसे पहले ये फार्मूला की तरफ आने से पहले आपने वो जो क्लासिफिकेशन ऑफ प्रोनाउंस है वो रट लेनी है, क्योंकि जब आप वो आपकी क्लियर हो जाएगी तो ही आप क्लासेस के अकॉर्डिंग इनके फार्मूलाज याद कर सकेंगे, ठीक है। आर क्लास के लिए फार्मूलाज से पहले आपको पता होना चाहिए आर क्लास में कौन से प्रोनाउंस आते हैं, वी दे यू, ठीक है। तो इसका फार्मूला स्टार्ट करते हैं, सब्जेक्ट, और सब्जेक्ट में क्या आ सकते हैं, वी दे यू, ठीक है, प्लस आर, ठीक है, वी दे यू के साथ आर लगता है, प्लस वी वन वर्ब की first form plus I N G plus O यानी कि ऑब्जेक्ट। अब इसमें हम सेंटेंस ले लेते हैं, कोई सा भी यहाँ पर मैंने लिया है, वो वो क्रिकेट खेल रहे हैं, दे आर प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है। आई होप कि आपको साथ साथ समझ आ रही होगी। कोई भी पॉइंट आपका क्लियर नहीं होता या आपको कोई भी चीज़ इसमें प्रॉब्लमेटिक लगती है तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जी simple formula for M class, वो जो हमने क्लासिफिकेशन की हुई है ना, तीन की थी ना, अब एम क्लास की बारी है। और एम क्लास मैंने आपको बताया एक्सेप्शन है, इसमें जस्ट एक ही प्रोनाउन आता है, वो कौन सा है, आई, ठीक है। सब्जेक्ट में आई आएगा plus am plus V one यानी कि वर्ब की first form plus I N G plus object. और इसमें मैंने सेंटेंस लिया है एग्जाम्पल के तौर पर, मैं टीवी देख रही हूँ, I am watching TV. उसके बाद जी हमारा सिंपल जो भी स्ट्रक्चर था, फार्मूला था, वो डन हो गया। अब हम आते हैं कि अगर हमने प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस में नेगेटिव फार्मूलाज के अकॉर्डिंग नेगेटिव सेंटेंसेस बनाने हो तो क्या उसके लिए हमें फार्मूला चाहिए होगा। तो उसके लिए हमारा फार्मूला होता है, सब्जेक्ट क्या होते हैं जी, ये इस क्लास के लिए है तो सब्जेक्ट क्या होंगे, ही शी इट या कोई भी singular name of person place और थिंग, ठीक है, plus is plus not plus verb की first form V one plus I N G plus object. जब भी आप प्रैक्टिस करें तो एक चीज़ याद रखें, क्लासिफिकेशन अच्छे से याद कर लें, दूसरे नंबर पे फार्मूलाज अच्छे से याद कर लें, तो हेयर you go, आपके कोई से भी सेंटेंस आप आराम से बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक चीज़ और, कंटिन्यूस के लिए जब आप हेल्पिंग वर्ब लेंगे तो उसकी मेन चीज़ एक और याद रखने के यहाँ पर फर्स्ट फॉर्म के साथ आई एन जी यूज़ होगा, ठीक है। ओके जी, इसकी एग्जांपल क्या लिया है, she is not reading book, वो किताब नहीं पढ़ रही है, ठीक है। ओके, उसके बाद है negative formula for am class. Am class exception case only one subject which is I, ठीक है। सब्जेक्ट यानी कि I plus am plus not plus V one plus I N G plus object. मैं टीवी नहीं देख रही हूँ, I am not watching TV, ठीक है। ये बोल सकता है मैं कपड़े नहीं धो रही हूँ, I am not washing clothes.
और मैं सबक नहीं पढ़ रही हूँ I am not reading the lesson etcetera. ये जो प्रैक्टिस है ये आपने साथ साथ खुद करनी है। मैं अपने पिछले लेक्चर में भी कह चुकी हूँ कि ये आपने प्रैक्टिस साथ साथ करनी है। क्यों? क्योंकि practice makes a man perfect. उसके बाद जी negative formula for are class, ठीक है, यानी कि जो हमारे प्रोनाउंस आते हैं आर के साथ या जिन प्रोनाउंस के साथ आता है आर, उनके लिए क्या फार्मूला होता है? उनके लिए फार्मूला होता है subject we they you plus are plus not plus V one verb की first form plus I N G plus object. अब एक मैंने सेंटेंस लिया और ये हम इन तीनों को पुट कर सकते हैं इसकी जगह, ठीक है, हम, आप, वो, इनमें से कोई सा एक पानी नहीं पी रहे हैं। We they you are not drinking water, ठीक है। उसके बाद interrogative formula for is class. Is class के लिए इंट्रोगेटिव फार्मूला जो होगा, याद रखिएगा किसी भी सेंटेंस को इंट्रोगेटिव बनाने के लिए हम उसका जो हेल्पिंग वर्ब होता है उसको स्टार्ट में ले जाते हैं, कोई सा भी टेंस हो, ठीक है। तो इसमें हमारे पास जो हेल्पिंग वर्ब है वो इस क्लास के लिए इज़ है, तो इसको स्टार्ट में कर देंगे और बाकी हम सिंपल फार्मूला आगे लगा देंगे। तो क्या बन जाएगा? Is plus subject he she it plus V one verb की first form plus I N G plus object, ठीक है। क्या वो सबक याद कर रही है? Is she memorising lesson, ठीक है। उसके बाद है interrogative formula for are class, ठीक। आर क्लास के लिए क्या होगा जी? उसी तरह आर को स्टार्ट में ले जाएंगे और बाकी हम सिंपल फार्मूला पुट कर देंगे और क्या बन जाएगा? Are plus subject we they you plus V one verb की first form plus I N G plus object. क्या वो क्रिकेट खेल रहे हैं? Are they playing cricket, are they playing cricket, ठीक है। Interrogative formula for am class, और एम क्लास के लिए क्या फार्मूला होगा? एम को स्टार्ट में ले जाएंगे, एम प्लस सब्जेक्ट, सब्जेक्ट में I, am plus subject plus V one verb की first form plus I N G plus object. क्या मैं खाना खा रही हूँ? एम आई ईटिंग फूड और am I eating meal. I hope कि आपको ये सारा लेसन समझ आ गया होगा। फिर भी अगर कोई पॉइंट आपको समझ नहीं आता तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे से डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अल्लाह हाफिज़। और जाने से पहले एक चीज़ ये कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।